ऑलराइट, वेलकम बैक. कैसे हैं आप सब? आज का वीडियो मल्टीमीटर्स पे है कि कौन सा multimeter आपके लिए बेटर रहेगा। हमारे पास जो भी है हम एक एक को देखेंगे कौन सा बेटर परफॉर्म करता है और कौन कौन सी चीज़ें हमें देखनी चाहिए multimeter लेते टाइम, और कौन से फंक्शन हैं जो कुछ मल्टीमीटर्स में होते हैं कुछ में नहीं होते, किसी की एक्यूरेसी कितनी है, वो सारी चीज़ों पे थोड़ी सी बात करेंगे। और हमारे पास जो मल्टीमीटर्स है हम उन पे थोड़ा सा फोकस करेंगे कौन सा बेटर रिस्पॉन्ड करता है। जैसे ये एक अपने पास है मैकेनिक्स और यूनिटी, एक नॉर्मल है, एक विनपैक्स का है, ये कुछ मल्टीमीटर्स हैं। इन पे हम देखेंगे कि हमें कौन सा बेटर रिजल्ट देता है, कौन सा बेटर है बजट के हिसाब से, कौन सी चीज़ें ज़्यादा बताता है, फंक्शंस और एक्यूरेसी कितना है। तो किसी दोस्त ने कमेंट किया था तो मेरे पास है दो चार multimeter जिनका मैं रिव्यू दे सकता हूँ। तो चलिए एक एक को देखते हैं और समझते हैं हमारे काम में इसका क्या यूज़ है, कैसे कौन-कौन से मोड पे आप क्या-क्या चीज़ें चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बहुत सारे मल्टीमीटर्स हैं जो मार्केट में आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। तो हमको क्या मेज़र करना है? मोस्टली हमारा यूज़ रिपेयरिंग फील्ड में सबसे ज़्यादा डीसी हम चेक करते हैं, वोल्टेजेस। डीसी वोल्टेजेस मेज़र करने के लिए इस तरह का सिंबल आपको मोस्टली हर multimeter में मिल जाता है। लेकिन जो multimeter ऑटोमेटिक होता है उसके अंदर एसी और डीसी का एक ही पॉइंट आपको मिलेगा, और जो ऑटोमेटिक नहीं होते उसमें अलग-अलग मिलते हैं। जैसे डीसी का अलग पॉइंट मिलेगा, एसी वोल्टेजेस चेक करने हैं जो घर की इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के लिए, तो उसके लिए अलग पॉइंट मिलता है। लेकिन ये ऑटोमेटिक है तो इन एक ही पॉइंट पे इन दोनों को आप चेक कर सकते हैं। यहाँ ऊपर एक बटन है जिसमें सेलेक्ट का बटन है। आप एसी चेक कर रहे हैं तो एसी सेलेक्ट कर लीजिए, डीसी चेक कर रहे हैं तो डीसी कर लीजिए, वरना ऑटोमेटिक भी ये कर सकता है। ये अपने लिए मोस्टली हम यूज़ करते हैं डीसी चेक करने के लिए, वोल्टेजेस कंफर्म करने के लिए, प्राइमरी लाइन, बक लाइन वगैरह वगैरह बहुत सारी वोल्टेजेस के ट्रैक्स देखने के लिए हम डीसी का इस पॉइंट का यूज़ करते हैं। सेकंड है सबसे इम्पोर्टेंट डायोड वैल्यूज़। जब हम लेते हैं हमारे फ़ोन में कंटिन्यूटी टेस्ट हम करते हैं, डायोड वैल्यूज़ चेक करने के लिए यहाँ पे एक पॉइंट है, सिंबल भी आप देख सकते हैं, इस तरह का सिंबल आपको multimeter में नज़र आएगा। इससे हम काफ़ी चीज़ें कंफर्म करते हैं, कनेक्टिविटी कंफर्म करते हैं, फॉल्टी लाइंस को कंफर्म करते हैं, लीकेज की कंडीशन को भी कंफर्म करते हैं, बहुत सारा। तो यहाँ पे चार फंक्शंस देखे सिंबल बने हुए हैं, डायोड भी है, कैपेसिटेंस भी है, कंटिन्यूटी भी है और ओम्स मोड में भी है। तो इस एक पॉइंट पे हम चारों चेक कर सकते हैं। ऊपर से हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमें कौन सा मोड यूज़ करना है। हमें डायोड मोड यूज़ करना है तो एक बार दबाएंगे, कैपेसिटेंस फिर एक बार, कंटिन्यूटी टेस्ट करना है जो बीप करता है बजर रेंज में उसको चेक करना है तो आप इस मोड का यूज़ कर सकते हैं। सभी को अलग-अलग आप जब सेलेक्ट बटन दबाएंगे तो अलग-अलग फंक्शंस उसके काम करेंगे। ये है डायोड वैल्यूज़ चेक करने के लिए कैपेसिटेंस और कंटिन्यूटी ओम्स मोड, चारों के लिए एक ही पॉइंट है। और जो multimeter ऑटोमेटिक नहीं होते उनमें अलग-अलग आपको ये सिंबल्स नज़र आएंगे। उसके बाद है टेम्परेचर। टेम्परेचर इसमें नहीं है, तो अगर आपको किसी भी multimeter में इस तरह का सिंबल नज़र आए या फिर टी ई एम पी लिखा हो तो आप समझ सकते हैं उसमें टेम्परेचर भी चेक करने का ऑप्शन है, जो हम इसी वीडियो में देखेंगे उसका क्या फ़ायदा आपको मिलता है। वो एक एक्स्ट्रा फंक्शन है तो होना चाहिए। यहाँ पे रेजिस्टेंस वैल्यूज़ आप चेक कर सकते हैं, ये ओम्स का सिंबल है, इसी पॉइंट पे आप चेक कर सकते हैं। ऊपर से रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं कि किलो ओम्स में चेक करना है रेजिस्टेंस को, ओम ओम्स में करना है, मेगा ओम्स है, कितना है चेक कर सकते हैं। उसके बाद इसमें जो बाकी के फंक्शन हैं, जैसे टॉर्च का फंक्शन हो गया तो वो इसमें अवेलेबल नहीं है। फ्रीक्वेंसी हम इसमें देख सकते हैं, हर्ट्ज़ लिखा हुआ है और परसेंटेज का सिंबल है। जब आप चेक करते हैं, जैसे हम डी एस ओ यूज़ करते हैं, कुछ हद तक हम इस multimeter से भी फ्रीक्वेंसी चेक कर सकते हैं। नॉर्मल multimeter में होता है बट उसकी रेंज बहुत कम होती है, और जितना अच्छा और महंगा multimeter होगा उसकी रेंज बहुत होगी फ्रीक्वेंसी चेक करने के लिए। तो ये multimeter इसकी कुछ मेगाहर्ट्ज़ में फ्रीक्वेंसी है, इसको आप आ, कुछ हद तक एज ए डी एस ओ देख सकते हैं, कुछ हद तक, कम्प्लीटली नहीं। तो ये फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए यहाँ पे पॉइंट है। उसके बाद है N C V, conduction velocity, ऐसा कुछ नाम है। इसमें आप अपनी वायर जो होती है, चाहे ये आ, कोई भी केबल हो, डीसी की वायर हो, डीसी वोल्टेज जिसमें फ़्लो करते हो, या एसी की वायर हो, अगर वो बीच में से कहीं से कट जाती है, वो हम इसी वीडियो में एंड में देखते हैं किस तरह से इस फंक्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। ये भी यूज़फुल है, रेगुलर तौर पे नहीं कह सकते, बट कभी ज़रूरत इसकी भी पड़ जाती है। उसके बाद है डिस्प्ले की बैकलाइट। तो एक multimeter में ये तो कॉमन फंक्शन है, तो उसमें बैकलाइट होनी चाहिए, उसकी डिस्प्ले जब आपको दिखनी चाहिए जब आप काम कर रहे हो तो बेटर रिस्पॉन्ड करता है अगर वो चले। कैपेसिटेंस मोड है कैपेसिटर वगैरह चेक करने के लिए, बट ये मोस्टली जो इलेक्ट्रीशियन होते हैं उनके काम का है, हम भी चेक कर सकते हैं बट इतना रिक्वायरमेंट नहीं है। ये कुछ फंक्शंस थे जो आपको एक बजट में एक अच्छे multimeter में मिल जाने चाहिए। तो एक एक को हम देखते हैं और देखते हैं कौन से में बेटर एक्यूरेसी आपको मिलती है। ये चार multimeter अपने पास है। एक तो है U T six one E plus जो यूनिटी का है, और दूसरा विनपेक्स का eight nine zero, mechanic S I V one two zero, और ये नॉर्मल यूनिटी का एक नॉर्मल multimeter है। इन सब के साथ जो प्रॉप्स आते हैं वो इस तरह के नॉर्मल प्रॉप होते हैं, कुछ खास नहीं होते, बट काम चलाने के लिए ठीक है। अगर आप पर्सनली ख़रीदना चाहते हैं तो इस तरीके के आ, कुछ अच्छे प्रॉप्स आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं।
और ये भी थोड़ा सा प्रीमियम क्वालिटी का, ये आपको मार्केट से अलग से लेने पड़ते हैं ताकि आप इधर उधर टच होने से आपका फ़ोन डैमेज ना हो। एक कैपेसिटर आप चेक कर रहे हैं, साथ वाले में अगर वो पिन लग जाती है तो हो सकता है जो ख़राबी थी वो ठीक ना कर पाओ और, और अपना काम बढ़ा लो। तो इधर उधर शॉर्ट नहीं होना चाहिए, प्रॉपर जहाँ पे आप टेस्ट कर रहे हैं हॉट टेस्टिंग वहीं पे पिन लगना चाहिए। तो इसके लिए अच्छे प्रॉप होने चाहिए। डीसी वोल्टेजेस को अगर हम देखें तो सभी में डीसी का फंक्शन है, जैसे इसमें लिखा हुआ है डीसी ऑटोमेटिक परफॉर्म करेगा ये। ये ऑटोमेटिक नहीं है तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, सेट करना पड़ेगा। जैसे 20 वोल्ट्स के अंडर चेक करना है तो 20 वोल्ट्स के अंडर मैं देख रहा हूँ तो हम देख सकते हैं ये multimeter हाँ, बोलता भी है, जो वैल्यू आएगी उसको बोल के बताता है। ये भी ऑटोमेटिक है तो सिर्फ आपको वोल्टेज पे सिलेक्ट करना है, डीसी लिखा हुआ आएगा। ये ऑटोमेटिक नहीं है तो इसको आप सिलेक्ट करें कि मैं 20 के नीचे वोल्टेज देख रहा हूँ तो अंडर 20 इसको आप सिलेक्ट करके चेक कर सकते हैं। सभी प्रॉप्स को मैंने एक ही वायर से कनेक्ट कर दिया है, तो जैसे ही हम इसको 4 वोल्ट पे सेट करते हैं या 4.2 पे, तो आप देखेंगे 4.2 एक्यूरेट है, इसमें भी एक्यूरेट है, इसमें भी, और इसमें थोड़ा सा ड्रॉप है। 19 वोल्ट ये भी ओके है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये थोड़ा सा कम है 18.92 के अराउंड। वोल्टेजेस में एटलीस्ट सभी multimeter अच्छे हैं, ये थोड़ा सा ड्रॉप दिखा रहा है तो नॉर्मल multimeter है। बाकी सभी में जो वैल्यूज़ हैं वो प्रॉपर ही नज़र आ रही हैं। तो सभी मल्टीमीटर्स अच्छे हैं, वोल्टेज टेस्टिंग में कोई बुरा नहीं। उसके बाद नेक्स्ट है, आप कंटिन्यूटी में देखें या फिर डायोड मोड में। ये ऑटोमेटिक है तो हमने एक ही जगह पे इसको सिलेक्ट कर दिया। इसमें दोनों फंक्शन एक साथ ही हैं, कंटिन्यूटी और डायोड मोड। इसमें हम सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से हम सिलेक्ट कर सकते हैं डायोड मोड। इस multimeter में भी हमें एक ही जगह पे कंटिन्यूटी और डायोड मोड देखने के लिए मिलता है। तो जैसे ही हम अपनी वायर्स को एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं तो ये फुल शॉर्ट कंडीशन है। इस कंडीशन में कोई वैल्यू नहीं आनी चाहिए। बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस वाले विंड पैक्स में 5 5 6 3 इस तरह की वैल्यूज़ कुछ आ रही है। बाकी सभी में देखो 0 है, 0 है, 0 है। थोड़ा सा टाइम भी ले रहा है, अप डाउन कर रहा है। जब आ, सभी ज़ीरो हो जाएंगे बट इसकी वैल्यू 5 4 दिखाता रहता है, तो ये थोड़ा सा नॉर्मल कह सकते हैं इस कंडीशन में। बाकी सभी ने अच्छा है। और जब हम डायोड मोड में चेक करते हैं, जब वैल्यूज़ चेक करते हैं फॉरवर्ड बाइस में जब हम चेक किए तो हमको मिला कि यहाँ पे एक ही multimeter आपको वैल्यू दे रहा है 269।
फॉरवर्ड बाइस में कोई भी multimeter वैल्यू नहीं दे रहा है, सिर्फ एक multimeter है जो 2000 से अगर ज़्यादा वैल्यू हो तो आपको शो कर देता है, तो इसका ये प्लस पॉइंट है। रिवर्स बाइस में जब हम देखते हैं तो four eight zero, four seven nine, four eight one, four six nine, इसमें थोड़ा सा कम है, ठीक है, बाकी सभी मल्टीमीटर्स नॉर्मली काम कर रहे हैं।
Super range.
उसके बाद कुछ और जगह पे चेक करते हैं। Four one zero, four seven,
Zero point four four eight volt.
थोड़ा सा अप डाउन है इसमें, इसमें भी 411, इसमें थोड़ा थोड़ा सा कम, बट ठीक है, सभी जगह पे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Zero point four two two volt. Zero point four one seven volt.
Diode mode में कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है तो, बट लो नहीं दिखाना चाहिए ज़्यादा।
Zero point one five five volt.
अब जैसे ये 160 के अराउंड ये रीडिंग है तो 136 के अराउंड दिखा रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा लो नहीं दिखाना चाहिए जिसमें हम कंफ्यूज हो सकते हैं, but At least सभी में गुड रीडिंग है, अच्छी रीडिंग है।
Super range. Zero point four two one volt. Super range.
डायोड मोड में भी सही है। और रेजिस्टेंस एक्यूरेसी में देखते हैं, जब हम एक किलो ओम की रेजिस्टेंस को चेक करेंगे तो सभी को हमने रेजिस्टेंस मोड में सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पे आप मेगा ओम्स देख सकते हैं, या किलो या मेगा ओम। सबसे पहले मैं एक किलो ओम की रेजिस्टेंस पे कनेक्ट करता हूँ तो आप देखेंगे वन पूरा आपको सही से दिखा रहा है। थोड़ी बहुत वैल्यू अप डाउन दिखाता है, फाइव परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इस multimeter में भी देखेंगे ओम्स मोड में, इसमें सेलेक्ट करना पड़ेगा कि मैं कितने ओम्स की चेक कर रहा हूँ। मैं दो किलो ओम से नीचे चेक कर रहा हूँ तो मैं टू किलो ओम पे इसको सेलेक्ट कर दूंगा। ये ऑटोमेटिक है, ये अपने आप उठा लेता है जितनी भी वैल्यू हो।
Zero point nine nine thousand ohm.
zero point nine है, मतलब ठीक है, ये भी एक्यूरेसी है, कोई दिक्कत नहीं है।
Super range.
ये है मैकेनिक का एस आई वी, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है, सिलेक्ट बटन ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रेस करें या रेंज आप सेलेक्ट कर सकते हैं चेक, बट ये ऑटो पे है अभी, आप चेक करना चाहें तो रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे वैल्यूज़ ऑटोमेटिक उठाएगा 992, मतलब अराउंड वन किलो ओम, सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट वाले में जब हमने वन किलो ओम की रेजिस्टेंस से इसको कनेक्ट किया 996, ठीक है, ये भी रेजिस्टेंस मोड में ओके काम कर रहा है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। ये था रेजिस्टेंस मोड, हम चेक कर सकते हैं। टेम्परेचर के लिए ये इसका प्लस पॉइंट है। जैसे मैंने टेम्परेचर को किया और इस मोड में सेलेक्ट किया और ये वायर हमको मिलता है, इस वायर से हम चेक कर सकते हैं टेम्परेचर। ये इसके साथ ही आता है multimeter में। तो इसका ये थर्म है, इस पर जब हम हीट करेंगे तो हमको जो टेम्परेचर है वो वहाँ पे शो करेगा।
यहाँ पे हीट हमने रखा है थ्री फाइव फाइव और एयर कर दिया है फुल। अभी जैसे ही हम इसको हीट कर रहे हैं तो आप देखोगे टेम्परेचर इसका कहाँ तक रीच करता है, क्या टेम्परेचर एक्चुअली आपकी एसएमडी से आ रहा है। थ्री फोर्टी तो थ्री फिफ्टी में ये थ्री फोर्टी फोर्टी फिफ्टी के अराउंड जा रहा है, मतलब ठीक है, ज़्यादा नहीं है। बट इसी पे अगर हम दूसरी एसएमडी को यूज़ करते हैं, इसका टेम्परेचर हमने रखा थ्री हंड्रेड और एयर को कर दिया फुल, तो ये जो एसएमडी है इस पे आप टेम्परेचर जब देखोगे थ्री हंड्रेड में आपको ये टेम्परेचर दे रही है फोर फिफ्टी वन के अराउंड, मतलब डेढ़ सौ से ज़्यादा। एयर को फोर पे करते हैं, एयर को हमने फोर पे किया, थ्री सेवेंटी एट्टी। यहाँ पे हीट हमने रखा थ्री हंड्रेड, बट इसने कितना दिया थ्री हंड्रेड नाइन्टी के अराउंड। तो इस multimeter का ये अच्छा है फंक्शन, जिससे हम देख सकते हैं कि टेम्परेचर हमें एक्यूरेट करना है तो हम उस एसएमडी को अगर दो सौ अस्सी पे यूज़ करें एट फाइव सेवन को, तो हमारे लिए वो थ्री फिफ्टी के जैसा ही होगा, तो उसको कम आ, हीट पे हम यूज़ कर सकते हैं। हम प्रॉपरली सेलेक्ट कर सकते हैं एयर कितना रखना है या फिर हीट कितना होना चाहिए। तो इसका ये पॉजिटिव पॉइंट है। उसके बाद एन सी वी जो मैंने कंडक्शन वेलोसिटी के लिए बताया था, इसका ये बेनिफिट है कि जब आपकी वायर वगैरह कहीं से टूट जाता है, ए सी डी सी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो यहाँ पे ये आपको शो करेगा कि हाँ यहाँ तक वेलोसिटी है, ऊपर टॉर्च भी है, बट अगर यहाँ करंट फ्लो नहीं होगा तो आपको कुछ नहीं दिलेगा, ये ना बीप करेगा ना आपको दिखाएगा। तो इससे आप चेक कर सकते हैं। इंटरनली अगर वायर ब्रेक हो जाता है ए सी डी सी में तो वो चेक कर सकते हैं। इसमें भी है एन सी वी, इससे भी आप चेक कर सकते हैं। अगर वायर में कंटिन्यूटी करंट फ्लो हो रहा है तो ये आपको उसकी बीप से शो करेगा कि यहाँ पे यहाँ तक फ्लो है, कहीं पे वेलोसिटी कम हुई तो ये नहीं आपको शो करेगा। अब ये चार multimeter मैंने पिछले तीन चार साल से यूज़ किए हैं। वोल्टेज इसमें सभी सही हैं, <clears throat> कोई बुरा नहीं है। <clears throat> डायोड मोड में ये अपना जो multimeter है एस आई वी, ये अच्छा परफॉर्म करता है।
ये वाला multimeter फॉरवर्ड बाइस में, रिवर्स बाइस में एकदम हंड्रेड परसेंट मुझे लगता है कि जो वैल्यूज़ हैं वो प्रॉपर रहती हैं। इनसे भी महंगे multimeter आपको मार्केट में मिल जाएंगे। कुछ इनकी अलग अलग स्पेशलिटी है, जैसे ये अपने पीसी से कनेक्ट हो जाता है तो हम पीसी में देख सकते हैं या फिर हम वीडियो बना सकते हैं। ये स्पीक का इसमें ऑप्शन है, जहाँ से जब आप multimeter की प्रॉप को कहीं पे टच करोगे तो जो वैल्यूज़ हैं वो आपको दिखा देगा। ये इसका एक प्लस पॉइंट है। ये ऑटोमेटिक है, कॉम्पैक्ट पीस है, छोटा सा, और मेरा सबसे फेवरेट, मैं यही यूज़ करता हूँ। और ये नॉर्मल जो मैं पहले यूज़ करता था, थोड़ी सी वैल्यू थोड़ी सी कम दिखाता है, बट ठीक है, नॉर्मल अपने जो चार पांच काम हैं वो इनसे भी हो जाते हैं। तो ये कुछ मल्टीमीटर्स हैं जिसमें सबसे अच्छा मुझे ये लगा मैकेनिक एस आई वी 120, और यूनिटी अच्छा है, बट मेरे को चाहिए वीडियो वगैरह बनाने के लिए तो मैं इसे यूज़ कर लेता हूँ। और ये है विनपेक्स का, ये बोलने के लिए, तो मोस्टली मैं यही यूज़ करता हूँ। इसमें ऑलमोस्ट सारे फंक्शन हैं, टेम्परेचर है, एन सी वी है, वोल्टेजेस हैं, हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी आप इसमें भी चेक कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं। एक अच्छी रेंज आती है यूनिटी में, और इसका प्राइस भी ज़्यादा है। ये नॉर्मल आपको थाउजेंड से वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड बीच में मिल जाएगा। तो मैं ये प्रेफर करता हूँ और अच्छा multimeter है। प्रॉप्स भी मैंने आपको दिखाई, तो उनमें से कोई भी आप परचेज़ कर सकते हैं मार्केट से, अच्छी प्रॉप। बैकलाइट का इन दोनों में अच्छा है, जब तक आप यूज़ कर रहे हैं तब तक ग्लो है। इसमें मैंने थोड़ी सी सेटिंग करी थी, पहले इसमें बंद हो जाती थी लाइट, बट अब नहीं होती है। तो कुछ हम्म, दोस्त ने कमेंट किया था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.